Hello hello hello. ख्वाहिशों से ही नहीं गिरते फूल झोली में, ख्वाहिशों से ही नहीं गिरते फूल झोली में, इसके लिए कर्म की साख को हिलाना होता है और अंधेरे को कोसने से कुछ नहीं होता मेरे यार। अपने हिस्से का दिया आपको खुद जलाना होता है। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार PVRstudy में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम मस्त बेहतरीन चल रही है। आवाज़ हमारी अच्छी आ रही तो एक बार सभी यस लिख के कमेंट करें, फटाफट थम्स अप करके बताएँ कि हाँ सब बढ़िया है और हम आगे बढ़ सकते हैं। किसी को कोई डाउट, कोई मुसीबत, आवाज़ में हमारी शक्ल नहीं दिख रही या हम कुछ हील डोल नहीं रहे, ऐसा कुछ है? हाँ, सबका कमेंट्स मुझे दिख रहा है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। प्रिया शर्मा जी आपका कमेंट आ रहा है, मैं एक मिनट सबका नाम बोलूंगा जो स्टार्टिंग में है फ्रंट पे, बाकी मैं क्लास में चल रहा हूँ। पुष्पा जी आपका भी कमेंट आ रहा है, उमेश नायक, चंचल प्रजापति, तरुन्नुम परवीन, पंडित गोपाल, पंकज, मोहिनी सिंह, प्रशांत वर्मा, मोनू यादव, हरीश रावत, Sanjay Kumar, kids and funny all video, Masti channel और लक्ष्मी कुमारी, प्रशांत राठौर, नीलम सागर, नीलम नहीं नीलन, सॉरी इनका नाम थोड़ा अलग है, दिनेश, अजय, अजब, राम प्रताप और सबके कमेंट्स मुझे दिख रहे हैं। आइए साथियों, कल हमने पढ़ा था वर्गमूल। वर्गमूल में एक और भी कुछ खतरनाक कैटेगरी है, मतलब बहुत ही बेसिक है लेकिन बड़ी काम की चीज है। जैसे मुझे एक बात बताओ, अगर मैं कहूं कि अंडर रूट 0.25 इसका वर्गमूल क्या होगा? एनीवन कमेंट करेगा कोई? हम्म हम्म कोशिश कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो समझो मेरे भाई, कल मैंने आपको पढ़ाया था कि 25 का वर्गमूल 5 होता है, कैसे होता बता चुका हूं, बिल्कुल ऐसा ही होता है, जैसे वो होता बिल्कुल ऐसे ये भी होता है। आइए मैं इस पर चर्चा करता हूं। सभी साथियों से स्टार्टिंग में रिक्वेस्ट है, क्लास को पूरा अंत तक देखिएगा तभी जाइएगा अगर सीखना है तो। मेरे भाई अगर टाइम वेस्ट करना है तो यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल हैं, खोजते रहो, घूमते रहो, मस्ती करते रहो, वक्त ऐसे कट जाएगा, जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। इसलिए वक्त को काटिए मत, एंजॉय करिए और कुछ बेहतर करिए।
देखो, सबसे पहले दशमलव को मारो गोली, इनको हटाओ साइड। आप ये मानो कि अगर सॉरी यहाँ दशमलव नहीं, वर्गमूल ऐसे होता तो क्या होता, इसको तो आप पढ़े हो। अब मोटा मोटा अभी समझ लीजिए, दशमलव पढ़ाऊंगा तो और डिटेल में बताऊंगा विस्तार से। अगर यहाँ पर दशमलव दो अंक पर लगा मेरे भाई, तो हम इसे नंबर को ऐसे लिख करके जो भी है वन के बाद दो जीरो नीचे लगा सकते हैं, यानी हम 0.25 को इतना लिख सकते हैं। ये math का नियम है, इसमें कोई बुराई नहीं है। कैसे है क्या है इसको विस्तार से बताएंगे दशमलव वाले अध्याय में, यहां पर सिर्फ इतना समझ लो। तो वैसे इसको वर्गमूल के अंदर भी हम ऐसे लिख सकते हैं, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। आप एक बात बताओ सब, ईमानदारी से बताना, प्यार से, बिल्कुल दिल से बताना, सच्चे वाले दिल से, जितना दिल से उससे मोहब्बत करते उतने दिल से। देखो सुनो, अगर मैं बोलूं कि 25 वर्गमूल तो सबको याद होगा, क्यों भैया याद है ना?
हेलो, क्या मेरी वॉइस आ रही है? एक बार बोल दो यस। आ, देखो इसमें वॉइस थोड़ा कम होगी उसकी अपेक्षा, इसलिए मैं इसको यूज नहीं करता। बहुत ही इंपॉर्टेंट होने पर एयरपॉड यूज करता हूँ, क्योंकि इसमें आवाज थोड़ा कम रहती है। एक बार यस बोल दो सभी फटाफट। यस। कुछ लोग तो भाग गए होंगे, कुछ तो भाग गए होंगे, निकल लिए होंगे। एक बार यस बोल दें सभी, यस। आ, देखिए ये सिस्टम तो दोनों एप्पल का है, मैकबुक भी और ये एयरपॉड भी, लेकिन इसमें थोड़ी सी आवाज उस स्पीकर की अपेक्षा कम आती है। अ, जो ईयरफोन लगाए हैं कान में, हेडफोन या एयरपॉड कुछ लगाए हैं, वो लोग अगर एक ही कान में सुन पा रहे हैं तो वाई वन लिख के कमेंट करें, अगर दोनों कान में सुन पा रहे हैं तो वाई टू, क्योंकि ऐसा मैंने कंप्लेन सुना है आप लोगों की। आइए बात करते हैं हम मेन पॉइंट पे। ठीक है, काम चलना चाहिए कैसे भी। अब देखिए मेन पॉइंट पे चलते हैं। चलो भाई देखो सुनो। हाँ, क्वेश्चन जैसा कि मैंने उठाया था उसी तरह का सेम टू सेम। 0.81, इसका वर्गमूल क्या होगा? एनीवन कोई कमेंट करेगा? हाँ ठीक है। अ, नीतीश विश्वकर्मा, दिनेश पासवान, अ, नेहा, सबका कमेंट आ रहा मेरे भाई, मेरे बाबू, मेरा सबका कमेंट आ रहा। चलो इसमें देखो तो राइट साइड से 2 डिजिट पर डेसिमल है। आप क्या करोगे सिंपल में, इनकी जो मुसीबत ऊपर लगी है इसको ऐसे ही लगा रहने देना है। 81 अपान 100 में लिख सकता हूँ। इसमें किसी को कोई डाउट? नो।
भैया हो बाबू हो, आपको पता है कि 81 का वर्गमूल जो है वो 9 होता है, और तुम्हें 100 का भी याद है बचपन से ही, बुढ़ा गए तब तो याद है ना, याद रहेगा, 10 होता है। ये एक आंसर हो सकता है। इसको दशमलव में चेंज करेंगे तो आप 0.9 लिख सकते हैं, बस ये हो गया। उम्मीद है कि इस तरह के सारे क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे, क्योंकि हम सिखाते हैं जीरो लेवल से, पढ़ाते नहीं, सिखाते हैं और जीरो से हीरो बनाते हैं। वो मूवी वाला हीरो नहीं, गंदे वाला हीरो नहीं, अच्छे वाले। हो गया ना। अब देखिए, एक क्वेश्चन मैं दूँगा, उनका मैं देखता हूँ कि सबसे पहला जवाब कौन देने वाला है। सुनो, बहुत ही सिंपल है, मुझे उम्मीद है कि हर कोई कर लेगा। भैया एकदम छोटका सा सवाल है चाचा, ये 0.49 कहो इसका क्या होगा, बताओ ना एक बार। इसको जल्दी जवाब दो फटाफट। देखिए आपसे एक अनुरोध है, निवेदन है, नीचे मोबाइल नंबर चल रहा है स्क्रीन पर, जिनको कोई इंक्वायरी करना है, कुछ भी बुझाना है, सारी वजाई कर सकते हो नंबर पे फोन करके, मैसेज करके, व्हाट्सएप पे, ठीक है। यहाँ पे मुझे पढ़ाने दीजिए। बहुत अच्छा, वेरी गुड। इसमें सबसे पहला अगर कोई जवाब दिया है तो उनका आ, ऐसी महान आत्माओं के नाम मैं बोलूँगा, नितिन विश्वकर्मा, भूपेश चौधरी, चंचल प्रजापति, ये वो तीन आत्माएँ हैं जिन्होंने सबसे पहले बताया है। हाँ, बुरा नहीं मानिएगा, आत्मा हम सब लोग हैं। चलिए 0.7 आएगा। इसका आंसर नीलान सागर जी ने पूछा है। देखिए मैं इस पे चलूँगा, लेकिन अगर छत पर से नीचे उतरना है तो सीढ़ी से बाई सीढ़ी चलेंगे, ऐसा नहीं कि दो सीढ़ी बीच में छोड़ के कूद जाएँगे तो फिर पैर की हड्डी पसली टूट सकती है। आप लोग चाहते हैं तो हम कूदा देते हैं, लेकिन ये अभी समझ में नहीं आएगा। देखिए इसमें क्या है, जब आप इसमें से डेसिमल हटाएँगे तो नीचे तीन अंक पर दशमलव बढ़ जाएगा, ठीक है। अब मेरे भाई 1000 का जो वर्गमूल है वो एक पूर्ण संख्या नहीं होगी, पूर्ण घन तो है ये। अभी अगर लंबा बताऊँगा तो ये इसका विस्तार हो जाएगा, बीच में फिर मामला अटक जाएगा। तो सीधा सीधा मोटा मोटा समझ लीजिए, इस पर मैं चलूँगा इस टाइप के क्वेश्चन में तो बताऊँगा कि इसका आप, आप पांच बटे अंडर रूट एक हजार लिख सकते हैं।
वन थाउजेंड का वर्गमूल आप करोगे डेसिमल में आएगा, लेकिन एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी। अभी इसके बारे में चर्चा करेंगे बाद में, अभी इतना समझ लीजिए, थोड़ा संतोष करिए। लिखिए, थोड़ा मैं रुक रुक के बोलता हूं जिससे कि आपको थोड़ी बातें हजम होती जाएं। आइए मेन पॉइंट पे चलते हैं। अब मुझे एक बात बताओ आप लोग, वन पॉइंट टू वन इसका स्क्वायर रूट क्या होगा भाई? हम्म, वन पॉइंट टू वन का क्या होगा? देखिए जो बहुत बड़े नॉलेज वाले हैं यहाँ पर, उनकी यहाँ दाल निकलने वाली है। देख रहा है ना विनोद, कोई कमेंट कर रहा है, आईएएस बाबू हैं। विनोद तो सब कुछ देख रहा है। तुम बचपन में ये गलती ना करते तो जवानी में काहे को पछताते यहाँ आकर के। विनोद ये भी तो देख रहा है। तब तो तुम बाबू ने थाना थाया कि नहीं थाया, बाबू नाराज हो गया तो पढ़ाई लिखाई बंद, पांच पांच घंटे मना रहे हो। अब जब पैंतीस की अवस्था में आ गए, बत्तीस के, तो अब मैथ सीख रहे हो। तो विनोद तो ये भी देख रहा है ना। आओ चलो देखो, आप लोग देखो, अब उसको हटाओ। इसमें क्या करना है, दो अंक पर दशमलव है, इसको कहीं साइड में लाके समझाते हैं। देखो यहाँ पर टू डिजिट पर पॉइंट है, तो सबसे पहले तो सारा पॉइंट वॉइंट हटा देंगे। पीछे से दो अंक पर दशमलव है तो नीचे सौ बढ़ा देंगे। ये कैसे होता है, दशमलव वाले चैप्टर में हम आपको इसको विस्तार से पढ़ाएंगे, पूरा पोस्टमार्टम करके। हम्म, चलो इधर आओ फिर, इतना हो जाएगा ना। अब एक बात बताओ हो भाई चाचा लोग, एक बात बताओ, तुम यादों में मरते हो कि भूल गया यार, थोड़ा शर्म लग गई, जाने दो बाद में बताएंगे। देखो इधर ग्यारह का स्क्वायर पता है ना आपको, मालूम है ना, याद करवाया था ना, बेइज्जती हो गई मेरी, मैं कुछ और गाने वाला था। इसका, इसका भी पता है ना। तो भैया हो चाचा हो, अगर तुमका ये सब पता है तो फिर क्या मुसीबत है। इसका ग्यारह हो जाएगा, इसका दस हो जाएगा, ये एक आंसर हो गया। और वन पॉइंट वन भी एक आंसर हो सकता है।
हाँ, यहाँ पर एक काम और भी कर सकते हो, वो क्या है देखो सुनो, यहाँ पर कुछ लोगों के मन में जो उबल रहा है मैं देख रहा हूँ, इसको आप ऐसा भी कर सकते हो। ए भैया कहाँ खोपड़ी जा रही, रुक जा एक मिनट। वन टू वन अपान, ऐसे भी कर सकते हो, आपस में बराबर बराबर बांट सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे भी करोगे तभी वही आएगा, मतलब बात वही हुई। जैसे होता नहीं डबल बेड का चद्दर है तो आप दो लोग मिलकर ओढ़ सकते हो एक में, बस सिर्फ ओढ़ो और कुछ ना करो तो ठीक है। और अगर सिंगल सिंगल फाड़ के भी कर सकते हो अलग अलग, तो वैसे है ये। लेकिन यहाँ पर ध्यान रहे, ये इसका जो ये डंडी है ना, ये ये यहाँ तक आनी चाहिए, यहाँ तक। अगर सिर्फ एक पर लगा है तो यही ऊपर तक ही रहेगा, ये ये इसके यहाँ तक आनी चाहिए, दोनों पे माना जाता है। प्रतिमा यादव को पाँच मिनट के लिए होल्ड कर दिया गया है, इनका कमेंट कुछ ज्यादा सेंसिटिव था। डन, बात पक्की, आगे बढ़े, आगे चलें। आ, कोई कह रहा है कि हम कह देते हैं, नहीं कहना चाहिए, कोई बात नहीं, कहने में बुराई नहीं है, अंदर में जो चल रहा है उसको अगले के सामने टाइम से रहते पेश करना चाहिए, नहीं बाद में पछतावा होता है। तो अगर आप लोगों के भी दिल में किसी के लिए कुछ चल रहा है अंदर में तो उसे अगले तक पहुंचाइए, नहीं बाद में ये होता कि टाइम रहते कह दिए होते तो काश बात बन जाती। आइए 3.24, क्या इसका वर्गमूल आप लोग बता लोगे? एनीवन? देखिए हमारी कोशिश है यहाँ पर हर किसी को math आनी चाहिए। अगर मैं कमेंट दिखाऊं ना तो आपके भी आँखों के आँसू निकल जाएँगे बाहर। ऐसे ऐसे दर्द हैं लोगों की, ऐसी ऐसी तकलीफें हैं math ना आने की वजह से, समझ रहे हो ना। डिग्रियाँ बहुत सारी हासिल कर ली हैं लोग, रखे भी हैं, लेकिन मेन पॉइंट पे बेइज्जती हो जाती है। आपके चारों तरफ math है, जो वस्तुएँ हैं वो चारों तरफ संख्या में है, तो math में ही आप जी रहे हो, उठ रहे हो, खा रहे हो, बैठ रहे हो, सो रहे हो, math में ही सब कुछ कर रहे हो। पेपर का हिसाब जोड़ते हो, अगर पेपर आपके घर आ रहा है वो भी math में ही करते हो, कितना दिन आया, कितना दिन नहीं आया, कितना पैसा देना है, क्या करना है। दूध वाले का हिसाब करते हो, वहाँ भी math लगता है, भले आपका math से कोई ताल्लुक नहीं दूर दूर तक, लेकिन math आपका पीछा नहीं छोड़ती। किसी भी मेन पॉइंट पे जाते हो, अगर कहीं भी जन्म तिथि का काम लगता है, वहाँ भी math ही की भाषा में ही बोलते हो। हम्म, तो math मतलब ganit, ये सिर्फ नौकरी पाने का जरिया नहीं है, जिंदगी जीने के लिए भी आना चाहिए। आइए, जहाँ तक मुझे पता है कि अठारह, एटीन का स्क्वायर कितना होता है? थ्री ट्वेंटी फोर होता है क्या? होता है ना? देखो सुनो मेरे भाई, इसको अठारह गुणे अठारह कर सकते हो? होता है ना? एटीन एट जा one forty four, one forty four का यहाँ फोर लिखोगे फोर्टीन हो जाएगा कैरी। एटीन वन जा एटीन, एटीन में फोर्टीन ऐड करोगे थर्टी टू। बोलो कब भैया समझ में आया? तो ये समझ में आया ना, ये थ्री ट्वेंटी फोर यानी हम कह सकते हैं कि एटीन का जो स्क्वायर है वो थ्री ट्वेंटी फोर होता है, तो कोई बात नहीं है, इसको मैं ऐसा कर सकता हूँ। कुछ लोग कह रहे हैं इसको विस्तार से बताइए। देखो मेरे भाई, अगर एक छोटा सा बचवा है ना और उसको अगर बुखार की दवा देना है तो उसको साढ़े छह सौ एम जी वाला पैरासीटामॉल नहीं खिलाते हैं, तो एक गड़बड़ हो जाता है, समझ रहे हो ना? उसके लिए अलग से कुछ दवाएँ होती हैं बच्चों के लिए ना। वैसे भी आप बच्चे हैं, अभी इसमें आपको हाई डोज दे देंगे तो आपको वो फायदे की बजाय नुकसान कर देगा, कुछ समझ रहे हो कि नहीं? तो इसलिए बच्चों और बूढ़ों के लिए अलग तरह की दवाएँ होती हैं। तो आप लोग कुछ इसमें बच्चे हैं और कुछ बूढ़े हैं, यंग नहीं है, क्योंकि वो होते तो यहाँ ना पड़ते। तो ख्वाहिशों से ही नहीं गिरते हैं फूल झोली में, इसके लिए कर्म की साख को हिलाना होता है। और अंधेरे को कोसने से कुछ नहीं होता मेरे बाबू मेरे भैया, इसके लिए अपने हिस्से का दिया आपको खुद जलाना होता है। तो अपने उन घर वालों को या टीचर को या और किसी को बुरा भला ना बोलें कि आपको math नहीं आती तो वो जिम्मेदार है। आपके साथ हो रही प्रत्येक घटना के लिए आप खुद जिम्मेदार हैं। थ्री ट्वेंटी फोर का एटीन हो जाएगा, हंड्रेड का टेन हो जाएगा। एक आंसर ये भी हो सकता है या दूसरा वन पॉइंट एट भी हो सकता है। समझ में आई बात ना? पक्का? इसमें किसी को कोई डाउट नहीं? नो डाउट, ठीक है, फटाफट लिख लीजिए।
इसका आंसर मुझे बताओ फट से। आ, ये क्वेश्चन नंबर मैं वन मान रहा हूँ। आ, तो आप लोग क्या कहोगे, वन में कितना आएगा, लेकिन वन में कम सही रहेगा। इसको ए लिखो, क्वेश्चन नंबर ए। इसका आंसर दोगे आप तो ऐसे, जैसे ए टू पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव जो भी आएगा समथिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें बी नंबर मान लीजिए टू पॉइंट एट नाइन। एक ही टाइप का मैं बताऊंगा आज, दूसरा टाइप का नहीं, चूंकि यहाँ टाइम बहुत कम है। PVR STUDY एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारी नई बैच मैंने स्टार्ट करके अपने आप को मैं बहुत ज़्यादा बिजी कर लिया हूँ। मेरे पास टाइम बहुत कम बचता है, लेकिन मैं जो टाइम बचता है वहाँ से घीस घसाट के आपके पास आता हूँ, यूट्यूब पे पढ़ाता जरूर हूँ। ठीक है, तो ये आप लोग कर लीजिएगा। कल मैं इस पे चर्चा करूंगा, ये इस तरह के भी कुछ चीजें होंगी कल। ठीक है, पंडित गोपाल एकेडमी, नेहा फिरदौस, भाई इंग्लिश मुझे नहीं आती है, आपका नेहा के बाद जो नाम है ना वो बड़ा कठिन है। अ, पंकज, वीर बहादुर, दीपू कुमार। तो आज का ये सेशन यहीं पे एंड होगा। क्लासें अभी छोटी-छोटी चल रही हैं, हमारी कोशिश है जैसे टाइम बचता है हम बड़ी-बड़ी क्लासें एक एक घंटे के लिए आपको पढ़ाएंगे। रात दस बजे से फिर से लाइव आएंगे DELED वालों के लिए, ठीक है। btc यानी DELED पर आधारित Basic Maths वो भी होगी। आज फर्स्ट सेमेस्टर का क्लास चलेगा, प्रथम सेमेस्टर। अब हम डिसाइड कर देंगे कि किस दिन कौन सा सेमेस्टर चलेगा, क्योंकि लोगों को काफी कंफ्यूजन है, मैं खुद कंफ्यूज रहता हूँ। अभी कोई टाइम वाइम फिक्स नहीं रहता है ना, मतलब क्लास का टाइम फिक्स है लेकिन ये नहीं फिक्स होता है कि किस दिन कौन सा सेमेस्टर है, इसमें लोग काफी कंफ्यूज हैं। ये तो मान के चलिए कि फर्स्ट सेमेस्टर पक्का चलेगा, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर के अभी नए नए एडमिशन हुए हैं लोगों के, अभी एडमिशन चल रहे हैं यूपी में, और जो फर्स्ट वाले हैं वो सेकंड में गए हैं। चलना तो सब चाहिए, ठीक है, कोशिश करता हूं मैं दो दो सेमेस्टर लेके घसीटता हूँ, ठीक है ना मेरे भाई। चलो हाँ, एक चीज और इसमें मैं चलते चलते एक बात बता दूं जो सबके काम का नहीं है।
टेलीग्राम का लिंक दे रहे हैं रोहित जी, उसको आप सभी जा करके PVR STUDY को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए, जिससे डेली आपको क्लास का नोटिफिकेशन मिल सके। दूसरी बात, चलते चलते एक बात ध्यान रखिएगा, सुन लीजिए प्यार से। अगर आप मात्र वन मंथ में मैथ सीखना चाहते हैं, सिर्फ एक महीने में, तो आप PVR STUDY का प्रीमियम क्लास ले सकते हैं, सब्सक्रिप्शन वाला, जिसमें आपको कुछ चार्ज पे करने होंगे। और शिक्षा के क्षेत्र में आपका ये योगदान बहुत सराहनीय होगा, क्योंकि हमारे साथ कैमरे के पीछे जो आधा दर्जन से ज्यादा लोग कार्य करते हैं, उनको भी हमें कुछ देना पड़ता है, उनकी भी घर परिवार फैमिली है, हाँ बीवी बच्चे हैं, हमारे भले नहीं है वो अलग बात है। तो सुन लीजिए, आप मात्र तीस दिन में मैथ सीख सकते हैं। इसके लिए टर्म एंड कंडीशन है कि डेली आपको तीन घंटा कम से कम पढ़ना होगा। एक महीने में आप पूरा बेसिक सीख सकते हैं। इसके लिए आप मात्र टू नाइन नाइन में क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। अभी इस समय प्रेजेंट टाइम में आपको बिग डिस्काउंट मिल रहा है, ऑफर मिल रहा है। ये वैलिड होगा फोर्टी फाइव डे, इसके पहले कुछ और था, है ना। फोर नाइन नाइन में आप इस क्लास को ले सकते हैं, जिसमें आपको ये साठ दिन वैलिड था अब तक, इसमें आपका अब ये सेवेंटी फाइव डे वैलिड है।